Welcome guys, आपका फिर स्वागत है एक नई क्लास के साथ। मैं हूं दीपक सिंह और आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं animalhusbandry से संबंधित टॉप टेन यहाँ पर क्वेश्चंस को। याद रखिएगा जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन है सभी animalhusbandry से संबंधित है और वह सारे क्वेश्चन से याद रखिएगा जो कि आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसलिए याद रखिएगा सभी क्वेश्चंस को आपको थोड़ा सा यहाँ पर फोकस करना है और केवल क्लास पर ध्यान रखना है, बातों पर आपको ध्यान नहीं रखना है, ठीक है। बातें आपके पास बहुत टाइम है, यहाँ पर केवल आपकी दस से पंद्रह मिनट क्लास होती है, उसमें आपको केवल यहाँ पर ध्यान से आपको जवाब देते रहना है, ठीक है। चलिए क्लास को स्टार्ट करेंगे। इससे पहले जो भी यहाँ पर नई स्टूडेंट है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और पास के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे ताकि आने वाली जितने भी यहाँ पर क्लासें आपकी होगी, जितने भी आपके लाइव टेस्ट लगेंगे, उसका नोटिफिकेशन आपको साथ साथ मिलता रहेगा, ठीक है। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है, याद रखिए कई बार आपको एग्जाम में पूछा जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा, ठीक है, कि गर्बर विधि या फिर जो गर्बर मशीन होती है इसकी गति कितनी होती है। यहाँ पर आपको पूछा गया है ग्यारह सौ, हज़ार, इक्कीस सौ या फिर पच्चीस सौ। आरपीएम का मतलब क्या है? आरपीएम का मतलब पहले जान लीजिए, round per minute, round per minute, minute मतलब याद रखिए जो गर्बर मशीन है ये एक मिनट में कितने राउंड कर देती है, कितनी बार घूम जाती है, ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है। काफ़ी मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है, याद रखिए आपको कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अब जल्दी से बताइए कि कितने राउंड कर देती है एक मिनट में गर्बर मशीन, ग्यारह सौ, हज़ार, इक्कीस सौ या फिर पच्चीस सौ। तो यहाँ पर याद रखिएगा सबसे पहले हम अगर इसके राइट आंसर की जानेंगे तो ये होती है ग्यारह सौ राउंड पर मिनट, मतलब एक मिनट में ये ग्यारह सौ बार घूम जाती है, ठीक है। अब ये होती क्या है, याद रखिएगा इसका जो प्रयोग किया जाता है ये क्या जाता है वसा के परिरक्षण के लिए। मतलब अगर मान लीजिए अगर आपको ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि वसा परीक्षण के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, तो आप बता सकते हो गर्बर टेस्ट किया जाता है, ठीक है। और अगर आपको पूछा जाता है कि इसके कितने राउंड होते हैं पर मिनट के हिसाब से, तो वो होते हैं ग्यारह सौ राउंड पर मिनट, ठीक है। क्वेश्चन क्लियर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे। अब जिसमें आपको पूछा गया, याद रखिएगा कि गाय भैंस के दुग्ध के मिश्रण का पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है। मतलब आप ऐसे समझिए, आप मान लीजिए, ठीक है, आप एक डेयरी होल्डर हो, मतलब आप डेयरी वाले हो खुद, ठीक है, और आपके पास मान लीजिए कोई किसान है जो कि दूध लेकर आ रहा है, लेकिन आपको ये डाउट हो रहा है कि शायद इस दूध में उसने, मतलब आपने तो मंगाया था भैंस का दूध, लेकिन वो क्या कर रहा है, गाय का दूध भी उसमें मिला रहा है, ठीक है, आपको वो उल्लू बनाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो आप क्या करोगे इसके लिए, आपको भी यहाँ पर याद रखिएगा अपनी तरकीब यूज़ करनी है, आपको भी यहाँ पर एक आइडिया यूज़ करना है, आइडिया वगैरह कुछ नहीं है, बस यहाँ पर टेस्ट यूज़ करना है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि इसमें भैंस का या फिर गाय का दूध हो सकता है तो बिल्कुल आप एक टेस्ट कर सकते हो। वो कौन सा टेस्ट है उसी का यहाँ पर आपको नाम बताना है। ऑप्शंस आपके सामने है कि क्या आप वावनाउ टेस्ट करोगे, हंसा परीक्षण करोगे, जिंक परीक्षण करोगे या फिर उपरोक्त सभी करोगे।
क्या लगता है आपको कि अगर आपको ऐसा टेस्ट करना है कि इसमें गाय का दूध मिलाया गया है भैंस के दूध में एक्स्ट्रा अर्निंग करने के लिए, तो आप क्या करोगे, उसके लिए कौन सा टेस्ट करोगे? तो याद रखिए उसके लिए हम जो टेस्ट करेंगे वो करेंगे हंसा टेस्ट। मतलब हंसा टेस्ट से हम ये पता लगा सकते हैं कि इसमें या तो गाय का, गाय के दूध में भैंस का दूध मिलाया गया है या फिर भैंस के दूध में गाय का दूध मिलाया गया है। ठीक है, उनकी मात्रा का हम यहाँ पर पता लगा सकते हैं। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर वाउनाउ टेस्ट, तो याद रखिए वाउनाउ टेस्ट के मतलब यहाँ पर है आयोडीन से। ठीक है, आयोडीन की अगर मात्रा मिलाई जाती है तो उसका अंदाज़ा इससे हम लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे। अब इसमें पूछा गया है कि दूध का हल्का नीला होना दर्शाता है। दूध क्या होता है, सामान्यतः आपने देखा होगा, याद रखिएगा कि दूध क्या होता है, हल्के नीले कलर का होता है, लेकिन क्यों, इसका रीज़न क्या होता है, यही आपको बताना है कि पानी की मिलावट, थनैला रोग ग्रसित घा, गाय व भैंस का मिश्रण। गाय व भैंस के मिश्रण का यहाँ पर मतलब है इनका जो दूध होता है, दूध का मिश्रण या फिर उपरोक्त सभी। आपको यहाँ पर क्या लगता है कि जो हल्के नीले कलर का जो दूध होता है उसका कारण क्या होता है, एक्चुअल में रीज़न क्या होता है? क्या पानी की मिलावट होती है, क्या थनैला रोग से ग्रसित रोग होता है, गाय व भैंस के दूध का मिश्रण होता है? तो यहाँ पर याद रखिए, थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान क्या रखना है कि जो हल्का नीले कलर का जो होता है मिल्क, इसका जो रीज़न होता है वो होता है पानी की मिलावट। ठीक है, मतलब याद रखिएगा अगर मान लीजिए आपने ज़्यादा मात्रा में उसमें क्या कर दिया, पानी मिला दिया दूध में, तो उसका क्या हो जाएगा, कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अब किस प्रकार का होगा याद रखिएगा, वो नीले कलर का हो जाएगा। ठीक है, थोड़ी मात्रा चलती है, लेकिन अगर आप मान लीजिए ज़्यादा ही उसमें यूज़ कर रहे हो वाटर, पानी, तो उसके कारण याद रखिए उसका कलर चेंज हो जाएगा और वो हो जाएगा नीला। ओके, तो याद रखिए हल्का नीला कलर पानी की मिलावट के कारण आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे कि निम्न में से काली मांस, काली मानसी के नाम से जानी जाती है, या फिर आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है कि मुर्गी की ऐसी नस्ल कौन सी है जिसे काले मांस के लिए पाला जाता है। काफ़ी फेमस क्वेश्चन है याद रखिए, और इसे आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख सकते हो क्योंकि कई बार आपको एग्जाम में पूछा जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा। ठीक है, तो ये बताइए कि ऐसे मुर्गी की कौन सी नस्ल है जिसे याद रखिए आप ब्लैक मांस के लिए, काले मांस के लिए पाला जाता है। क्या असील होती है, क्या चटगांव होती है, क्या कड़कनाथ होती है, फिर इनमें से कोई नहीं। क्या लगता है आपको राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका? तो बिल्कुल यहाँ पर अगर हम बात करते हैं याद रखिए काली मांस। अब इसके मुख्यतः दो विशेषता होती है वैसे तो, ये काली दिखाई भी देती है और इसका काला मांस भी होता है, मतलब काली रंग की होती है और इससे जो मांस जो प्राप्त होता है ये भी काला ही प्राप्त होता है। ठीक है, दोनों खासियत है, तो इसीलिए याद रखिए वो कौन सी होती है, कड़कनाथ है।
काला मांस का क और कड़कनाथ का भी क, दोनों का याद रखिएगा, ठीक है। आगे के शब्द सेम है, मतलब काला मांस और कड़कनाथ, कैसे क्या याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे। अब जिसमें आपको पूछा गया है कि भेड़ की मारवाड़ी नस्ल पालने का उद्देश्य है, मतलब जो ऑब्जेक्टिव होता है, मतलब उद्देश्य होता है इसको पालने का, वो क्या होता है। जो मारवाड़ी नस्ल होती है काफ़ी फेमस है, याद रखिएगा। इसकी एक मुख्य विशेषता की अगर मैं बात करूँ वो कौन सी होती है, बात करेंगे, लेकिन पहले आप ये बता दीजिए कि मारवाड़ी नस्ल है इसको किस उद्देश्य से पाला जाता है। क्या दोहरे उद्देश्य से, क्या ऊन के, क्या मटन के लिए, क्या फिर दुग्ध उत्पादन के लिए। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं याद रखिए भेड़ की मारवाड़ी नस्ल के बारे में। तो भेड़ है तो ऊन तो हमें प्राप्त करनी है भाई, ठीक है। तो ऊन के साथ हम क्या कर सकते हैं, भेड़ का मटन भी तो प्राप्त कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो ऐसी कौन सी नस्ल है जो ऊन और मटन दोनों के लिए पाली जाती है, मतलब डबल पर्पस, क्या है, दोहरा उद्देश्य है। तो वो याद रखिएगा मारवाड़ी है। ओके, मारवाड़ी नस्ल का जो मेन पर्पस होता है वो ऊन से भी और मटन से भी, मतलब इसका जो पर्पस होता है ये दोनों उद्देश्य से ही लिया जाता है। इसको पाला जाता है वो दोनों उद्देश्य कंप्लीट करने के लिए इसे पाला जाता है। इसके साथ साथ इसकी एक मुख्य विशेषता होती है, याद रखिएगा मारवाड़ी। ओके, तो मारवाड़ी की रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है। इसमें क्या होती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता अधिक होती है। और अगर मैं बात करूँ यह कहाँ पर पाई जाती है, तो इसके नाम से ही आपको स्पष्ट हो जाना चाहिए कि मारवाड़ क्षेत्र, मारवाड़ी मतलब मारवाड़। अब मारवाड़ किसे बोलते हैं, याद रखिएगा मारवाड़ हम बोलते हैं जोधपुर को। याद रखिएगा यहाँ पर एक जीके का क्वेश्चन भी बन जाता है कि मारवाड़ किसे बोलते हैं, मारवाड़ क्षेत्र किसे बोलते हैं, तो जोधपुर को बोलते हैं। और अगर आपको यहाँ पर पूछा जाता है मेवाड़ क्षेत्र किसे बोलते हैं, तो याद रखिएगा मेवाड़ क्षेत्र हम उदयपुर को बोलते हैं। मारवाड़ क्षेत्र हम जोधपुर को बोलते हैं, मेवाड़ क्षेत्र हम उदयपुर को बोलते हैं, ठीक है। दोनों को याद रखिएगा, दोनों क्वेश्चन में से आपको पूछा भी जा सकता है क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे। अब ये भी क्वेश्चन याद रखिएगा, आपका काफ़ी लाजवाब ये क्वेश्चन है, काफ़ी शानदार ये क्वेश्चन है और कई बार आपको एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। तो ये बताइए कि परजीवियों का चलता फिरता म्यूजियम किसे कहते हैं? क्या भैंस को, क्या भाई गाय को, क्या भैंस को, या फिर भेड़ को, बकरी को, किसको कहते हैं? गाय, भैंस, भेड़, बकरी। परजीवियों का म्यूजियम किसे बोलते हैं? तो याद रखिएगा परजीवियों का म्यूजियम या फिर डबल एटीएम, डबल एटीएम, परजीवियों का म्यूजियम या डबल एटीएम के नाम से याद रखिएगा भेड़ को जाना जाता है। किसको जाना जाता है? भेड़ को जाना जाता है। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ ब्लैक डायमंड के नाम से किसे जाना जाता है, तो ब्लैक डायमंड के नाम से याद रखिए भैंस को जाना जाता है। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ याद रखिए गरीब की गाय किसे कहते हैं, तो बिल्कुल याद रखिए गरीब की गाय बकरी कहलाती है, गरीब की गाय बकरी कहलाती है। ब्लैक डायमंड भैंस कहलाती है। परजीवियों के म्यूजियम भेड़ कहलाती है। और याद रखिएगा, एक भेड़ की मुख्य विशेषता होती है कि भेड़ के जो खुर होते हैं वो दो भागों में बटे होते हैं। भेड़ के जो खुर होते हैं याद रखिए दो भागों में बटे होते हैं। किसमें? दो भागों में बटे होते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि राजस्थान की कामधेनु किसे कहते हैं? राजस्थान की कामधेनु किसे कहते हैं? अब ये कामधेनु क्या है? कामधेनु का मतलब यहाँ पर होता है, याद रखिएगा, किसी पर्सन के बारे में यहाँ पर यूज़ किया जाता है कामधेनु वर्ड। तो इसे जितना भी कुछ मांगते थे, मतलब ये एक क्या है, जो भी हमारी डिमांड थी उनको पूरी करती थी, ठीक है। तो उसी की संज्ञा यहाँ पर दी गई है एक किसको, एक नस्ल को। अब वो कौन सी नस्ल है उसी के बारे में यहाँ पर आपको पूछा गया है, मतलब वो आपकी डिमांड पूरी कर देती है। अब यहाँ पर वो डिमांड नहीं है, यहाँ पर जो डिमांड है याद रखिए मिल्क की है, ठीक है। तो वो मिल्क और कृषि कार्य के लिए भी आप मान सकते हो, उन दोनों के लिए याद रखिए यूज़ की जाती है। आप बता सकते हो यहाँ पर कि राजस्थान की कामधेनु किसे कहते हैं, क्या देवनी को, क्या राठी को, क्या मेवाती को, या फिर क्या हरियाणा को। तो यहाँ पर याद रखिए अगर मैं बात करता हूँ राजस्थान की कामधेनु, तो कामधेनु याद रखिए राठी गाय को कहते हैं। राठी याद रखिए किसकी नस्ल है, ये भी क्वेश्चन आपको पूछा गया था एक बार। तो ये गाय की नस्ल है, राठी है गाय की नस्ल है। मुर्रा है ये भैंस की नस्ल है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था कि मुर्रा किसकी नस्ल है, मुर्रा भैंस की नस्ल है, सभी को पता होगा। मुर्रा को याद रखिए खुंडी के नाम से भी जानते हैं, मुर्रा को खुंडी के नाम से भी जानते हैं, खुंडी, ठीक है, याद रखिएगा। मुर्रा में आप जानते होंगे इसकी जो वसा होती है फैट कंटेंट ये 5.5% पाया जाता है इसके मिल्क में। ओके, ये एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हो जाते हैं, आप इसका ध्यान रखिएगा। राजस्थान की कामधेनु राठी गाय को कहते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है रेगिस्तान के लिए गाय की उपयुक्त नस्ल कौन सी है। क्या पूछा गया, एक स्पेशल क्षेत्र आपको दे रखा है रेगिस्तान, मतलब रेगिस्तान के लिए उपयुक्त नस्ल आपको यहाँ पर पहचानी है। ऑप्शंस आपके सामने हैं हरियाणा, राठी, थार पारकर या फिर कांकरेज। क्या लगता है आपको यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? हरियाणा, राठी, थार पारकर या फिर कांकरेज, बताइए। तो यहाँ पर याद रखिए अगर मैं बात करता हूँ रेगिस्तान के पर्पज़ के लिए तो वो हो जाती है थार पारकर। कौन सी हो जाती है? थार पारकर हो जाती है। ओके, थार पारकर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे। वैसे याद रखिए थार पारकर की अगर मैं बात करता हूँ तो इससे एक मोस्ट फेमस पॉपुलर जो क्वेश्चन बनता है वो कौन सा बनता है, याद रखिएगा कि ये डबल पर्पज़ के लिए पाली जाती है। अगर आपको याद रखिएगा डबल पर्पज़ के लिए पूछेगा गाय की नस्लों में से तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नस्ल है वो कौन सी है? थार पारकर है। अगर आपको थार पारकर ऑप्शन में दिया गया है और उसने पूछा है कि द्विप्रयोजनीय नस्ल बताइए तो बिल्कुल आपका राइट आंसर याद रखिए थार पारकर होगा। लेकिन अगर उसने याद रखिए ऑप्शन में थार पारकर को नहीं दिया है तब आपका राइट आंसर क्या होगा? तो याद रखिएगा उस स्थिति में आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा नस्ल।
ठीक है, अगर आपको पूछा गया कि डबल पर्पज़ के लिए, द्विउद्देश्य के लिए द्विप्रयोजनी नस्ल कौन सी है, तो सबसे बेस्ट याद रखिएगा थारपारकर होगी इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग। ठीक है, इसी क्वेश्चन को मान लेते हैं तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग याद रखिएगा राइट आंसर क्या हो जाएगा, थारपारकर। लेकिन मैं यहाँ पर अगर मान लीजिए इस ऑप्शन को मिटा देता हूँ और फिर आपको कहता हूँ कि द्विप्रयोजनी नस्ल बताइए, तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, याद रखिएगा तब आपका राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा। ठीक है, तब हो जाएगा आपका हरियाणा। क्वेश्चन आप समझ गए होंगे कि मैं समझाना क्या चाहता हूँ एक्चुअल में। ठीक है, अगर थारपारकर आएगा तो थारपारकर को प्राथमिकता दी जाएगी, अगर थारपारकर नहीं आता है तो उस स्थिति में आपका हरियाणा राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि गाय की कौन सी विदेशी नस्ल में सर्वाधिक वसा होती है। अब बताइए कौन सी ऐसी नस्ल है जिसमें सर्वाधिक वसा पाई जाती है, क्या एच एफ में, क्या जर्सी में, क्या ब्राउन स्विस में या फिर रेड डेन में। तो यहाँ पर याद रखिए अगर मैं बात करता हूँ सर्वाधिक वसा तो ये होती है जर्सी गाय में, जिसका ओरिजिन प्लेस आप जानते होंगे, उद्गम स्थान अगर बात करूँ तो ये भी आप जानते होंगे। अब वो कौन सा होता है, जर्सी द्वीप होता है। ठीक है, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, याद रखिए जर्सी द्वीप, जर्सी द्वीप। इसके साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ जर्सी गाय का प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थित है, तो बिल्कुल याद रखिए जयपुर में है। कहाँ पर है, बस्सी जयपुर में है। बस जर्सी गाय का जो प्रजनन केंद्र है वो कहाँ पर स्थित है, याद रखिए बस्सी जयपुर में ही स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे। अब जिसमें आपको पूछा गया राजस्थान की कामधेनु किसे कहते हैं, थोड़ा सा ये रिपीट क्वेश्चन है, याद रखिए अभी हमने सोल्व किया था कि राजस्थान की कामधेनु याद रखिए राठी गाय को कहते हैं। किसको कहते हैं, राठी गाय को कहते हैं। ओके, अब गाय से संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन है तो याद रखिए ये क्वेश्चन अभी आपको बताया था कि याद रखिए ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि राठी किसकी नस्ल होती है, तो याद रखिएगा गाय की नस्ल होती है। अब गाय की अगर हम बात करेंगे तो गाय, गाय, ठीक है, अब इसके दो नाम होते हैं, एक होता है बोस इंडिकस, एक होता है Bos taurus. Bos indicus, indicus वैसे याद रखिए इसे आप देसी गाय भी बोल सकते हो। ठीक है, देसी गाय का नाम क्या होता है, बोस इंडिकस होता है। और अगर मैं यहाँ पर आपको पूछता हूँ विदेशी गाय, तो विदेशी गाय का नाम क्या हो जाता है, बोस टोरस हो जाता है, बोस टोरस हो जाता है। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ याद रखिएगा गाय का मांस, तो आप सभी को पता होना चाहिए बीफ कहलाता है, गाय का मांस बीफ कहलाता है। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर याद रखिएगा कि गाय का एक छोटा जो बछड़ा होता है, गाय का एक छोटा बछड़ा होता है, अगर उससे मांस प्राप्त किया जा रहा है तो उसे क्या कहेंगे, तो उसे हम व्हील कहते हैं। क्या कहते हैं, व्हील कहते हैं। ठीक है, अगर गाय से प्राप्त कर रहे हैं मतलब जो वयस्क है गाय, उससे अगर हम प्राप्त कर रहे हैं उसे तो हम बोलेंगे बीफ। एक बार दोबारा से लिख देता हूँ, उसे तो हम बोलेंगे बीफ। लेकिन अगर आपको पूछा आता है एक बछड़ा, गाय का बछड़ा होता है, उससे अगर हम मांस प्राप्त कर रहे हैं उसे क्या बोलते हैं, तो उसे हम बोलेंगे व्हील। ठीक है, एक वयस्क से अगर आप प्राप्त कर रहे हो तो उसे बीफ, और जो एक बछड़े से अगर आप प्राप्त कर रहे हो तो उसे हम बोलेंगे व्हील।
अगर आप पहचान कैसे करोगे कि देसी गाय है या फिर विदेशी गाय है, तो याद रखिए इनमें जो हम्प होती है, जो कुबड़ होती है, इनसे आप आसानी से पहचान कर सकते हो। मतलब जो देसी गाय है उसमें कुबड़ पाई जाएगी, हम्प पाई जाएगी। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ याद रखिएगा विदेशी गायों में, तो विदेशी गायों में याद रखिएगा हम्प जैसी कोई भी स्थिति नहीं होती है, मतलब उनमें हम्प नहीं पाया जाता है, ठीक है, याद रहेगा। ओके, तो I think आपको क्वेश्चंस पसंद आए होंगे, क्लास पसंद आई होगी। अगर आपको क्लास पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर ज़रूर कर देना, ताकि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पर लाइव टेस्ट को अटेंड कर पाए, ठीक है। तो जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के साथ, जब तक के लिए अच्छे से रहिए, अच्छे से पढ़िए, ठीक है। Bye bye, take care.